हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ इस ब्लाउज की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये मेरे एक सब्सक्राइबर है सुनीता अम्बाले से, उन्होंने मेरे को ये पिक भेजी है। बहुत ज़्यादा आसान डिज़ाइन है, सिर्फ चार सिलाइयों का ये हमारा डिज़ाइन है और इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सात सात के मल्टीपल से, सेवन सेवन के मल्टीपल से, सात फंदे सात फंदे ऐसे करते हुए जाएंगे। लास्ट में आपने चार फंदे एक्स्ट्रा डाल लेने हैं पैटर्न को इक्वल करने के लिए, तो आपका डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। इस ब्लाउज़ में जो फंदे डाले हुए हैं वो 102 फंदे डाले हुए हैं। 102 फंदे डालने के बाद ये नीचे से दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनाया है, ऊपर डिज़ाइन को बनाया है। डिज़ाइन को कैसे बनाना है चलिए जल्दी से पहले डिज़ाइन सीख लेते हैं। सिलाई में यहाँ पर मैंने फंदे ले लिए हैं सात या इक्कीस और चार फंदे हमारे एक्स्ट्रा, एक एक रो दोनों तरफ से मैंने उल्टी उल्टी इसकी बना ली है। ठीक है, अब क्या करेंगे, पहले फंदे को हम उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे। इस फर्स्ट फंदे को हमने उतारना है, दो फंदों को हमने सीधा बना लेना है, एक दो। अब धागा, ये फर्स्ट फंदा जो हमने उतारा था इसे लेंगे, इन दोनों के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। अब इसी डिजाइन को पूरी रो में हमने रिपीट करता है, करते जाना है। सेवन फंदों का ये डिजाइन है, सात फंदों का। तो पहले एस स्टिच के फंदे को उतार लेंगे, तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद एक फंदा हम उतारेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, उस उतारे हुए फंदे को उसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, फिर एक फंदा उल्टा। अब दोबारा दोबारा इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। फिर से हमने यहाँ पर अपने तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, यहाँ बीच में हमारे ये चार फंदे टोटल उल्टे हो जाएंगे। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को उतारेंगे, इन दोनों को सीधा बनाएंगे। अब इस फंदे को उतारे हुए फंदे को इन दोनों के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। ठीक है, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये बीच में हमारे चार फंदे उल्टे बना लेंगे। धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक फंदा हमने ऐसे उतारा, दो फंदे सीधे बना लिए। अब इसे उठाएंगे, ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। धागा अपनी तरफ, एक दो तीन फंदे उल्टे, ये लास्ट एक एस स्टिच का फंदा जिसे सीधा बना देंगे। इस तरह से करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से ये हमारी डिजाइन की सेकंड रो है। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, उतारने के बाद ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, ये एक, ये दो।
दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, ये एक फंदा सीधा। एक फंदा सीधा बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को उल्टा बनाएँगे। अब सिलाई पर इस तरह से धागा लपेटेंगे और ये फिर से एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, इस एक फंदे को सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़, ये दो फंदे हमारे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, एक फंदा सीधा। ये चार फंदे हैं ना हमारे, इन चारों फंदों को आपने ऐसे ही बनाना है, जो बीच में हमारे चार चार फंदे उल्टे आए थे ना, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये जोड़ों में जो फंदे आपको दिखाई देंगे ना, जिनके ऊपर से हमने ऐसे फंदा गिराया था, एक फंदा उल्टा, फिर सिलाई पर ऐसे धागा लपेटिए, फिर से एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा। अब सिलाई पर ऐसे धागा लपेटेंगे, फिर से इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। ठीक है, ये तीन, दो से तीन फंदे किए थे, ये फिर से हमारे तीन फंदे हो गए। अब धागा दूसरी तरफ़, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ करते हुए ये दो फंदे हमारे उल्टे, ये लास्ट एस स्टिच का फंदा भी जिसे उल्टा ही बना लेंगे। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब सीधी तरफ़ से ये हमारे डिज़ाइन की थर्ड रो है, तो थर्ड रो में देखिए क्या करेंगे, इस फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएँगे। अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा ये उल्टा। अब पूरी रो में हमने इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। स्टार्टिंग के तीन फंदे उल्टे, फिर तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, ये बीच में चारों फंदे हमारे सेम ऐसे ही उल्टे आएँगे। फिर धागा दूसरी तरफ, यहाँ पर जाली डाली थी, ये तीन फंदे हैं हमारे, ये तीनों फंदों को हमने सीधा बना लेना है। फिर धागा अपनी तरफ, ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे, लास्ट ये एक फंदा हमारा सीधा। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। ये डिजाइन की हमारी थर्ड रो है, ठीक है। अब फोर्थ रो इस डिजाइन की लास्ट रो है ये हमारी, इसे सेम वैसे ही बनाएँगे जैसे हमने पहले बनाया है। स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा ये सीधा। अब धागा अपनी तरफ, इन तीनों फंदों को हमने उल्टा बनाना है, एक, दो, तीन। अब धागा दूसरी तरफ, ये बीच में हमारा एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, इस तरह से धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे, सॉरी ये एक फंदा सीधा और ये दो फंदे हमारे उल्टे और एक फंदा फिर से सीधा। इन चार फंदों पर तो हमने ऐसे ही डालना है ना, ये एक सीधा फंदा तो हमारा सीधा ही चलता जाएगा। ये दोनों तरफ जो दो सीधे फंदे हैं सीधे चलेंगे, बीच में ये उल्टे फंदे उल्टे आएंगे। अब धागा अपनी तरफ, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये लास्ट के तीनों फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए हमने फोर्थ रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। तो फ्रेंड्स ये चार रो का ही हमारा डिजाइन है। इन्हीं चार रो को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। एक रो मैं आपको और बनाकर दिखाती हूँ। इसकी फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये एक, ये दो, ये तीन, फिर धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को हमने उतार लेना है, इन दोनों फंदों को सीधा बनाना है, फिर इसे उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे। वही फर्स्ट रो जैसे मैंने आपको पहले बताई है। धागा अपनी तरफ, ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा दूसरी तरफ, इसे उतारेंगे, दो फंदों को हम सीधा बना लेंगे। अब इसे उतारे हुए फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे, धागा अपनी तरफ, फिर से ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, फिर से इसे उतारा, ये दो फंदे सीधे बनाए, अब इस फंदे को उठाया, ऊपर से गिरा दिया, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, इस तरह से। इस तरह से करते हुए देखिए ये डिज़ाइन को हमने फर्स्ट रो दोबारा से मैंने रिपीट कर कर आपको दिखा दी है। ऐसे ही कंटिन्यू आगे आगे डिज़ाइन को बनाते जाएंगे तो
इस तरह से हमारा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाएगा। और डिज़ाइन बहुत सुंदर, बहुत प्यारा है। इसे आप मन चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। ब्लाउज़ में नहीं, जैकेट में, कार्डिगन में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, जेंट्स के लिए स्वेटर वगैरह बना रहे हैं उसमें भी डाल सकते हैं आप इसे। डिज़ाइन को कैप वगैरह में भी डाल सकते हैं तो भी अच्छा लगेगा। ग्लव्स में, कैप में, किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.